आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ home and kitchen organization tips and tricks. अगर हम अपने किचन और घर को एक टाइम के बाद अच्छे से ऑर्गेनाइज करके नहीं रखते हैं दोस्तों, तो इससे क्या होता है, दिन प्रतिदिन हमारा जो घर है उसे हमें पूरा एक दिन deep cleaning करनी पड़ती है, जिसमें हमें पूरा टाइम देना पड़ता है। बट आज की जो टिप्स एंड ट्रिक्स होने वाली हैं दोस्तों, वो बहुत ही ईजी और सिंपल टिप्स एंड ट्रिक्स होने वाली है, जो आपके घर और किचन को ऑर्गेनाइज़ करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो दोस्तों, मेरी पहली टिप है क्रेयॉन्स को, कलर्स को लेके, पेंसिल को लेके, पेन को लेके। अगर आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं या आप खुद हैं, और मेरे घर में तो पहले मैं इस तरीके से क्लीन करती थी इसको, बट वो हर दूसरे दिन बच्चे वो सारे क्रेयॉन्स कलर्स मिक्स कर लेते थे। बट मेरे को बहुत ही सडन और बहुत ही अच्छा आइडिया आया दोस्तों। मेरे पास थे ये आइसक्रीम मोल्ड, जिन आइसक्रीम मोल्ड का अब यूज़ नहीं होता है, क्योंकि दोस्तों जो इनकी स्टिक्स थी वो पूरी तरीके से खो चुकी हैं। मैं इन्हें डस्टबिन में फेंकने ही वाली थी, बट मुझे एकदम इसका बहुत ही अच्छा आइडिया आया है, क्यों ना मैं इसके अंदर पेंसिल्स, पेन, कलर्स कलर्स को सेपरेट करके अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके रखूँ। इससे क्या होता है कि एक तो आपके बच्चों को अच्छे से अलग-अलग कलर्स भी पता चल जाएंगे कि ये क्रेयॉन्स है, यहाँ पे स्केच रखना है, यहाँ पे पेंसिल्स रखनी है, यहाँ पे पेन रखना है। और इससे आपके बच्चे की स्टडी टेबल भी काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेगी और क्लीन रहेगी दोस्तों। तो मेरी जो नेक्स्ट kitchen tips है दोस्तों, अक्सर हमारे घर में एक कटोरी सब्जी बच जाती है, दाल बच जाती है और इसको हमें फ्रिज पे रखना होता है। फ्रिज में रखने के लिए हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं इस तरीके की छोटी प्लेट, जो क्वार्टर प्लेट होती है, बट ये बहुत ज़्यादा स्पेस ले लेती है, उतनी तो सामग्री नहीं है जितने इसके ऊपर प्लेट रख दी है। इसको रखने का सिंपल तरीका है कि अगर आपके पास इस तरीके के फॉइल पेपर हैं दोस्तों, आप वो ले लीजिए। फॉइल पेपर को थोड़ा सा ज़्यादा आप कट कर लीजिए इस तरीके से। इस तरीके से कट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, जिस बर्तन के ऊपर भी आपको कटोरी रखनी है, प्लेट रखनी है, उतना मेज़रमेंट करके आपको इस तरीके से फॉइल को फोल्ड कर लेना है और इससे आप कटोरी की लिड इसकी बना सकते हैं। अब ये देखिए बिल्कुल पैक हो चुका है। इससे क्या होता है कि फ्रिज में एक तो सारे खानों की स्मेल मिक्स नहीं होती है, आपका फ्रिज भी अच्छे से ऑर्गेनाइज रहता है, तो ये स्पेस भी कम लेता है दोस्तों। और नेक्स्ट टाइम यह है कि आपको दोबारा फॉइल पेपर फाड़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको इसी को निकालना है। इसीलिए मैंने मोटा बनाया था। अगर आप सिंगल लेयर लगा रहे हैं तब आपको दोबारा यूज़ तो हो नहीं सकता, बट मैंने इसको फोर लेयर का बनाया है, तो इसे आप दोबारा किसी और कटोरी में यूज़ कर सकते हो दोस्तों। तो आज मैंने अपने के लिए एक हैंडबैग बाय करा है दोस्तों, क्यों ना मैं इसके रिव्यू आपके साथ शेयर करूं। ये हैंडबैग मैंने बाय करा है ज़ूक ब्रांड का। ज़ूक ब्रांड एक ऐसी ब्रांड है जो प्रीमियम क्वालिटी के हैंडबैग बनाती है, जो वेगन और पीटा सर्टिफाइड है।
वेगन और पीटा सर्टिफाइड से सेंस दोस्तों, इसमें किसी भी तरीके का लेदर यूज़ नहीं करा गया है और इसके नीचे चार वो इस टाइप से स्टैंड दिए गए हैं जिससे आपका बैग भी गंदा ना हो। और बहुत ही मतलब जो उसकी क्वालिटी है ना रियली इतनी औसम है। और बाहर से आपको लगेगा साइड से कि लेदर यूज़ करा है, बट इसमें किसी भी तरीके का लेदर यूज़ नहीं करा है दोस्तों। ये एक ऑफिस गोइंग बैग मैंने लिया है जिसकी आप क्वालिटी देख ही सकते हैं और जो इसका प्रिंट है वो हैंडीक्राफ्ट प्रिंट है। जो इसका फैब्रिक है दोस्तों वो जूट का फैब्रिक है। है अब आप सोचोगे कि ये कपड़े का है तो ये वाटर रेजिस्टेंट नहीं होगा, ये बिल्कुल वाटर रेजिस्टेंट है दोस्तों। इसके साथ आपको ये स्लिंग लूप भी मिल जाएगी। अगर आप इसे हाथ में कैरी नहीं करना चाहते, स्लिंग करना चाहते हो तो आप इसे स्लिंग बैग की तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो इसको मैं सबसे पहले ओपन कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर इतनी ज़्यादा कैपेसिटी है ना कि मतलब अगर आप ऑफिस में फ़ाइल लेके जाते हो, लैपटॉप या इस टाइप के थिंग्स लेके जाते हो तो इसमें लैपटॉप वाले बैग्स भी आते हैं, वो भी आप ले सकते हो। इसके अंदर आपको ये जिप वाली पॉकेट मिल जाती है और एक नॉर्मल फ़ोन वगैरह की पॉकेट मिल जाती है दोस्तों। तो अगर आप ये हैंडबैग बाय करना चाहते हो दोस्तों तो इसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दिया है, तो आप वहाँ से जाके इसे बाय कर सकते हो। नेक्स्ट जो मेरी टिप है दोस्तों वो स्केच कलर के कैप को लेकर है। अक्सर आपने देखा होगा कि जब हम स्केच कलर यूज़ करते हैं तो उनके जो कैप होते हैं अक्सर खो जाते हैं, फिर पूरा स्केच कलर ख़राब हो जाता है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से जितने भी स्केच कलर आपके पास है वो इस तरीके से लगा लीजिए। देन उसके बाद एक सेलो टेप लीजिए, स्केच के जितने भी कैप हैं उसमें एक साथ ज्वाइन करके आपको इस तरीके से चिपका लेना है। एक से दो लेयर आपको सेलो टेप की इस कैप के ऊपर अच्छे से फोल्ड कर लेनी है। इससे क्या होगा कि जितने भी इसकी कैप है वो सारी सेलो टेप में एक साथ चिपक जाएंगी। और जब कैप आपस में चिपक गई है तो आप कोई सा भी स्केच अगर आपको यूज़ करना है उसे निकालना, दोबारा आप उसी कैप के अंदर उसे डाल देंगे। तो इससे क्या होगा कि आपके जो स्केच कलर हैं वो इधर उधर बिल्कुल भी बिखरे नहीं रहेंगे। जहाँ एक कलर जाएगा पीछे पीछे उसके ग्यारह कलर भी आएंगे। तो इसे आप किसी भी बॉक्स में रख लीजिए, बच्चों के स्कूल बॉक्सेस होते हैं उसमें आप रख लीजिए, जहाँ पे भी आप इन चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ करके रख सकती हैं वहाँ पे इन चीज़ों को आप ऑर्गेनाइज़ करके रख लीजिए। बहुत ही यूज़फुल टिप है दोस्तों ये। नेक्स्ट जो टिप है दोस्तों वो अक्सर कुछ ऐसे पाउडर होते हैं, चाहे बेसन हो, चाहे मैदा हो, चाहे मिल्क पाउडर हो, चाहे कॉफ़ी पाउडर हो, ये बहुत ही जल्दी ख़राब होने लगते हैं। इसको आप कैसे लॉन्ग टाइम तक चला सकते हो, लंबे समय तक रख सकते हो जिससे ये ख़राब ना हो। अगर इस टाइप के आइटम आपके पास है, चाहे दालें ही हैं जो आपकी बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं, इनको स्टोर करिए दोस्तों आप फ्रिज में। अगर आपके फ्रिज में स्पेस नहीं है तो आप इन्हें फ्रीज़र में भी स्टोर करके रख सकती हैं। इससे क्या होता है, जो इनकी सेल्फ लाइफ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं, ना ही इनमें कीड़े लगते हैं। तो मेरी जो नेक्स्ट टिप है दोस्तों वो किचन के बर्तनों को वॉश करने से लेकर है। अक्सर हम जब बर्तनों को वॉश करते हैं तो हमारे पास इस तरीके की डिश ड्रेनर रैक होती है जो स्टेनलेस स्टील की बनी होती है, बट इसमें जब हम बर्तनों को डालते हैं तो उसके बाद क्या होता है, जितना भी इसका एक्सेस वाटर होता है वो सारा हमारे प्लेटफॉर्म में आता है। प्लेटफॉर्म से ये सीधा डायरेक्टली फ्लोर पे आ जाता है, जो उससे फ्लोर भी पूरी तरीके से गीला हो जाता है दोस्तों।
और जो मतलब बार बार क्लीनिंग करने का काम हो जाता है और हमारा काम बढ़ता ही रहता है। तो इसके लिए मैंने बाय करा है ये इस तरीके का डिश ड्रेनर मैट। ये बहुत ही अच्छा मैट मुझे लगा। इसको यूज़ करना भी बहुत आसान है दोस्तों। पहले ये आप ड्रेनर मैट बिछा लीजिए। मैट बिछाने के बाद दोस्तों इसके ऊपर आप ये डिश ड्रेनर जो रैक है वो रख लीजिए। बस जितना भी इसका एक्सेस वाटर होगा, जो बर्तन करने के बाद वॉश करने के बाद जो निकलता है वो सारा आपका सिंक में जाएगा और इससे आपका प्लेटफॉर्म भी और फर्श भी क्लीन रहेगा। नेक्स्ट जो मेरी किचन टिप है दोस्तों, वो दालों को स्टोर करने से रिलेटेड है। अक्सर कुछ दालें ऐसी होती हैं जिनमें बहुत जल्दी कीड़ा लग जाता है, घून लग जाता है। जैसे आप उड़द की दाल ले लो, मूंग की दाल ले लो, चना दाल ले लो। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, जिस भी कंटेनर में आपकी दाल रहती है उसमें आप एक से दो चम्मच के करीबन मस्टर्ड ऑयल ऐड कर लीजिए। मस्टर्ड ऑयल ऐड करने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। चाहे आप इसे कंटेनर में ही अच्छे से मिक्स कर लें, नहीं तो आप सीधा इसे डायरेक्टली प्लेट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। प्लेट में ट्रांसफ़र करने से ये होता है कि ये अच्छे से मतलब सारे दालों के दानों में ऑयल अच्छे से लग जाता है। उसके बाद आप क्या करना है आपको, जब ये अच्छे से लग जाए दालों में, उसके बाद आप इसे एक धूप दिखा दीजिए। धूप दिखाने के बाद इसको थोड़ी देर ठंडा करिए। उसके बाद आप इन दालों को कंटेनर में रखेंगे तो इससे जो आपकी दाल हैं वो लंबे समय तक रहेंगी, इसमें कीड़ा नहीं लगेगा, घुन नहीं लगेगा। और दूसरा मैंने आपको ऑप्शन बता ही दिया है कि अगर आपको तभी भी डर लगा रहता है कि दाल बहुत लंबे समय तक नहीं चल रही तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करिए। अक्सर 90 टू 80 परसेंट लोगों का जो प्रेशर कुकर है दोस्तों वो सीटी नहीं देता। इसकी मेन वजह होती है अगर आप सीटी को प्रॉपर तरीके से क्लीन ना करें। तो यहाँ पे देखिए आप मेरे प्रेशर कुकर की सीटी देख सकते हैं, ये पूरी तरीके से क्लीन है और मेरा प्रेशर कुकर अच्छे से सीटी भी देता है। इसको क्लीन करने का एक सिंपल सा तरीका यह है कि आप एक कटोरी में जो भी प्रेशर कुकर की सीटी है वो डाल दीजिए, उसमें आप गर्म पानी डाल दीजिए। गर्म पानी डालने के बाद आप इसमें थोड़ा सा डिश जेल डाल दीजिए, नहीं तो डिटर्जेंट पाउडर ही इसमें ऐड कर लीजिए। और इसको मिलाने के बाद आधे चम्मच के करीबन आपको इसमें बेकिंग सोडा ऐड कर लेना है। सोडे से क्या होगी, जितनी भी गंदगी है वो ईजिली रिमूव हो जाएगी, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी। डिश जेल से क्या होता है, ये और जल्दी काम करने लगता है। तो इसको ऐसे ही रख लीजिए कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो पंद्रह से बीस मिनट बाद आप किसी भी टूथब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए दोस्तों। अगर आप इसकी प्रॉपर तरीके से सफाई करते रहेंगे तो जो आपका प्रेशर कुकर है वो सीटी भी देगा और इससे जितना भी पानी बाहर आता है, लीकेज की प्रॉब्लम होती है, वो भी नहीं होगी।
तो आई होप दोस्तों आज की टिप्स एंड ट्रिक्स आपको मेरी ज़रूर पसंद आई होंगी। तो पसंद आई होगी तो करना क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि इनमें से आपको कौन सी वाली टिप्स सबसे ज़्यादा पसंद आई। तो आप मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.